हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। मैं हूं सुदेश और Sudeshki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज है रोटी से एकदम नई और ज़बरदस्त रेसिपी, जिसे देखते ही आप तुरंत बनाएंगे। रोटी की एक ऐसी मिठाई तैयार मिनटों में, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल और आसान है। तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं मिठाई को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तीन रोटी ली हैं। ये सुबह की रोटी है और मैं ये वीडियो है जो शाम को शूट कर रही हूँ। आप बासी रोटी भी ले सकते हैं, ताज़ी रोटी भी कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में घी रखा है गर्म होने के लिए। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर कोई मिठाई बना रहे हैं तो घी में ही बनाएं, शुद्ध देसी घी में, तो ही रिजल्ट अच्छा आता है। और ये रोटी है जो इस घी में डालेंगे और इस तरीके से इसको तल लेंगे रोटी को। और रोटी है जो एकदम गुब्बारे की तरह फूल कर तैयार हो जाती है। और ये इसको ठंडा करेंगे, एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी हो जाती है। इस तरीके से तलने से। अगर आपको रोटी को तलना नहीं है, वैसे तोड़कर टुकड़ों में और इसको हल्का सा ऐसे ही फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं रोटियों को पहले फ्राई कर रही हूँ। ये स्टेप से क्या होगा, रोटी में एकदम अच्छी कुरकुरी होगी और हमारी रेसिपी उतनी ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होगी जो हम बना रहे हैं। तो तीनों रोटियों को मैंने इस तरीके से ही तल लिया। अगर आप चाहे थोड़ी ज़्यादा बनाते हैं तो चार रोटी ले सकते हैं। तो हमारे घर में थोड़ा देसी खाना खाते हैं तो रोटियों को हम थोड़ा अच्छे से सेक कर खाते हैं। तो देखिए मैंने तीनों रोटियां हैं जो इसी तरीके से यहाँ पर फ्राई कर ली हैं और इनको रख देती हूँ मैं ठंडा होने के लिए पंखे की हवा में पाँच दस मिनट के लिए। और ये ठंडा होने के बाद एकदम क्रिस्पी हो जाती है। तो यहाँ पर रोटियाँ हैं जो तीनों मैंने अच्छे से फ्राई कर ली हैं और ये ठंडी भी हो गई हैं। मैंने पंखे की हवा में रख दी थी। और ये देखिए, आप देख कर ही समझ गए होंगे कि ये कितनी क्रिस्पी है। ये देखिए ऊपर से। तो अब इसको टुकड़ों में एक मिक्सर जार में डालेंगे। ये देखिए कैसे टूट रही है अपने आप ही। और इसको पीस लेंगे।
तीनों रोटियों को इसी तरीके से तोड़कर इसमें डाल लेंगे, रफली तोड़कर। तो अब मैं इसको, ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है। और ये देखिए घी में तला था, इसकी वजह से इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर है। और इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा ये सूखा गोला होता है, मैंने ये ग्रेट किया है थोड़ा सा ही, आधा कटोरी के आसपास। और ये भी मैंने डालकर इसे फिर से एक बार पीस लिया है। ये देखिए इसका मॉइस्चर है थोड़ा सा कम हो गया है और इसमें एक अलग ही टेस्ट आएगा, रोटी रोटी जैसा नहीं लगेगा इसमें। और फिर से मैंने उसी कढ़ाई में जिसमें रोटियों को तला था उसका घी निकाल दिया है। और अब इसमें डाली है मैंने चीनी। चीनी जितनी डालनी है उसका आधा चीनी यहाँ पर यूज करना है, आधी है जो बाद में डालेंगे। और चीनी में कुछ नहीं डालना है, ये अपने आप ही मेल्ट हो जाएगी, इसका कैरमल बन जाएगा। ये देखिए अपने आप ही ये मेल्ट हो रही है। तो चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब इसमें डालेंगे दूध, जो कि एक गिलास भरकर दूध डालने वाली हूँ मैं यहाँ पर। दूध है जो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, क्योंकि एकदम से डाल दिया तो ये एकदम हार्ड हो जाएगा नीचे से। कैरमल है जो ये नीचे चिपकता है चीनी का, तो दूध थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, ऐसे मिक्स करते जाएंगे, दूध डालते जाएंगे इसके अंदर। तो दूध डाल दिया है मैंने और ये जो थोड़ा बहुत रह गया ये, ये दूध में उफ, उफान आएगा तब अपने आप ही इसके अंदर घुलकर अच्छे से सेट हो जाएगा। तो दूध में है जो अच्छे से उफान आने देते हैं। और ये देखिए दूध है जो उबल रहा है, ये देखिए इसमें अब कुछ नहीं है, सब चीनी है जो अच्छे से मेल्ट हो गई है। कैरेमल है जो अब डालेंगे इसके अंदर नींबू। मैं आधा चम्मच है जो नींबू का डाल रही हूँ इसके अंदर। आप चाहे तो विनेगर या नींबू सत आता है जो चीनी जैसा होता है वो डाल सकते हैं, पर मैंने इसमें नींबू डाला है आधा चम्मच। ज़्यादा भी नहीं डालना इसके अंदर, क्योंकि इसमें हमने हल्का सा दाना चाहिए, इसको फाड़ना नहीं है। जैसे milk cake में दाना होता है सेम वैसे ही। तो इसे चलाते रहेंगे। तो दूध है जो हमारा आधा हो गया है उबल उबल कर, ये देखिए आप देख सकते हैं। और इसके कलर में भी कितना फ़र्क आ गया है। तो जब ये दूध इस स्टेज पे आ जाए, मतलब आधा हो जाए, फिर ये रोटी और ये नारियल का बुरादा है जो इसको डाल देंगे इसके अंदर। और अब है जो गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम। अब तक तो मैंने गैस का फ्लेम हाई पर रखा था क्योंकि दूध है जो वो जलाना ही था, आधा करना था। अब है जो गैस का फ्लेम है जो बिल्कुल मीडियम रखा है, क्योंकि ये रोटी है एकदम से थिक हो जाती है, हमें इसमें टाइमिंग देना है दो तीन मिनट के लिए। और चीनी है जो बाकी की बचाई हुई थी आधी, वो यहीं पर डाल देंगे।
चीनी डालने से होगा ये हमारी जो मिठाई हम बना रहे हैं वो एकदम रसीली बनकर तैयार होगी। इसे ऊपर से चीनी डालने से ये स्टेप आप एक बार ज़रूर करके देखना, हलवा बना रहे हैं तब भी, और ये कुछ भी बना रहे हैं थोड़ी सी चीनी बाद में डाल देना, इसमें अपने आप ये एक अलग ही चमक आएगी। और ये देखिए अपने आप ही एक कढ़ाई छोड़ने लगा है, इसका मतलब ये बनकर बिल्कुल एकदम तैयार है। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने एक ट्रे रखी है और इसके ऊपर एक कागज़ रखा है। ये आप चाहे तो बटर पेपर भी रख सकते हैं इसके ऊपर, पर मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने ये जो सूट में नीचे कागज़ होता है वो लिया मैंने साफ़ करके। और आप किसी भी प्लेट में या किसी भी चीज़ में इसको सेट कर सकते हैं जिस जैसे आपको पीसेस चाहिए। तो मैंने इसको इसी में सेट कर दिया है और इसे अब मैं आधा घंटा के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। तो इसे सेट करके अच्छे से मैं फ्रिज में रख देती हूँ इसको। आप चाहे तो बाहर भी रख सकते हैं एक घंटे के लिए, पर मैंने इसे फ्रीज में रख दिया था। और ये देखिए, और अब है लाइट है जो लाइट थोड़ी सी लाइट आपको कम नज़र आ रही होगी, थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम है तो तो ये देखिए अच्छे से बिल्कुल सेट हो गया है। और ये देखिए कागज़ अच्छे से बिल्कुल आसानी से निकल गया है। और अब इसको सीधा करके इसको काट लेंगे पीसेस में, जैसे आपको पीस चाहिए। तो ये देखिए आप इसे देखकर बता नहीं सकते कि ये रोटी की मिठाई है। रोटी तो अक्सर हमारे घर में बच जाती हैं, तो सुबह की रोटी भी ले सकते हैं, शाम की रोटी भी। और ना ही इसमें मैंने milk powder डाला है, ना ही घी डाला है और ना ही मावा है। ये अलग ही मिठाई हमारी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर लीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसा लगा। और एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये देखिए कितनी रसीली हमारा milk cake है जो बनकर तैयार हुआ है। तो मैंने इनको इस तरीके से पीसेस काटे हैं, जैसे milk cake होता है सेम वैसे ही। धन्यवाद।